बिस्मिल्लाहिरामाद रहीम तो स्टुडेंट्स हमारा जो इस वीक का विक्री का लास्ट टॉपिक है वो है कि आप लोग किसी भी फंक्शन में से अबजेक्ट को किस तरीके से रिटरन करना है ठीक है बचो अभी तक हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से आर्गूमेंट पा कर सकते हैं बच्व मैं इसी को इसी एक्जेंपल को यूज करूंगा और आप लोगों को समझाऊगा कि किस तरीके से आप लोग जो है उसको रिटरन कर सकते हैं ठीक है अब मैं यहां पे सबसे पहले तो यहां पे चेंजिंग करूंगा अगर आप इस फंक्शन में से तरह इ नैं में पॉइंट का फार्मूल है आप लोग एक टाया को दूसरे फॉइंट के एक सी में चाहिंट पकर करते हैं टो आपके पास दूसरा जो है यह करें आप पर डटाइप जूँ के अप ऑप स्कूपने को आप इसके भी होनी चाहिए, अब बचो क्या यह करता हूँ मैं यहां पर आके मैं बचो एक जो है एक अबजेक्ट बनाता हूँ यह चाहे आप लोग यहां पर बना ले यहां पर उपर पॉइंट में भी बना ले यहां पर बना लेते हैं इसको मैं कहा लेता हूँ point यहाँ पर हम कह लेते हैं कि mid ठीक है जी बचो इसका नाम मैंने mid राक दिया यह एक object बन गया है ठीक है point type का हमारे पास variable बन गया है mid अब मैं यह करता हूँ मैं इसको just यहाँ से change करता हूँ मैं यह कहता हूँ कि mid का जो x है न वो equal है मैं इसके ठीक है और इधर भी मैं इसको भी क्या कर देता हूँ mid का mid dot y simple हो गया जी यह तो बहुत असान हो गया अब यह देखिए क्या हुआ कि यह जो point है ना यह mid point जो है जिसका नाम मैंने mid रख है mid का x इसके equal है ठीक है जी और mid का y जो है वो point पहले point के y के और दूसरे point के y के two divide करके तो हमारे पास यह mid के y के अंदर में नहीं सेव हो गया अब मैं इसको हटा देता हूँ बचो यह तो अब मैं नहीं करूंगा कि कि मैंने जब भी mid point के function को काल करना है तो मुझे यहां से कोई ना कोई value return होगी और value return क्या होगी value sorry object पूरा का पूरा return हो रहा है mid ठीक है तो obviously बात है जब भी मैं इसको काल करूंगा तो यहां से कुछ ना कुछ return मिलेगा और वो मुझे कहीं ना कहीं store करना है अब यहां से मै को इसका different तरीके से काल करना पड़ेगा मैं चलें यहां पर कह लेता हूं कि जो तो पीठी है पीठी के जरीए चलें काल कर लेते हैं पीठी डॉट मिड़ पॉइंट को काल करते हैं अब यहां पर हमें values हो देनी पड़ेंगी एक पॉइंट हम कहते हैं पीवन कूंकि हम लोग आर्गुमेंट भी यहां पर ऊपर सॉरी हम लोगों ने डिक्लेर की हुए तो बच्चों जब इस function को काल करना है वहां से कोई नहीं कोई value return नहीं है उसको कहीं नहीं रखना तो है ना तो आप चाहें तो उसको P3 के अंदर रखने के लिए आप क्या करेंगे पीछे लिख देंगे इसके P3 ऐसे कर लेंगे P3 अब यही जो कापी चंस्टॉक्टर वाला काम जो थोड़ा सा जो ऑबजेक्त को काफी करते हैं थह को दूसरों जांगे करते हैं उसके दोतरीकों और सिल्ब हो उसको पार और पास कर देते थे यह फिर हम लोग उस maidus अब्जेक को डेक्लेर करते हैं यहां फिर हम उसको एक्वल रखके तो दूसरे अब्जेक के अंदर जो है वह कर लेते थे तो उसको हम लोग डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रॉक्टर भी कहते हैं चलें बाराल सिंपल यहां से वैल्यू रिटन होगी ना यानि सुरी ऑब्जेक् से वहारा कहां पर आजाएगा त्रभ्टी के ओधक है सिध्यकर मिछ्येक्टर अब्रॉक्त्स करें यहां ऑप लिजुय करें लोग कि हैं इसके इश्य पास जो इसकाम इड wild ऐस पास आपको ने obviously comma दिखाना है comma then obviously आप लोग क्या करेंगे जी आप लोग दूसरी value है वो कौन सी है P3 P3 का y ठीक है यह basically limit है जो उपर से return हो रहा है अब आगे आप लोग क्या करेंगे जी आगे आप लोग यहाँ पर brackets को close करेंगे और this is our final statement so we will run it अब इसको run करते हैं हमारे पास एक error आया error हमें क्या कह रहा है expected initializer before dot token हमारे पास sorry हम लोगो ने यहाँ पर यह गल्ती किया यह गल्ती हम लोगो ने declaration उसकी दुबारा कर दी है ना लोग तो नहीं आप रहेगा तो हमने सिर्फ उसको चेंज किया था तो यहाँ पर हम लोग इसको क्योंके इसकी आलड़ी हम लोग इसको टेक्लियर कर चुके हैं यह देखें पॉइंट मिड तो हम नीचे आप उसको फ्लोट भी कह रहे थे और वो कौन सा रिटर्न हो रहा था यहां से मिड रिटर्न हुआ था और वो मिड जो है वो किसमे आ गया था पी थरी के अंदर ठीक है जी तो जब भी आप लोगोंने ऐसे फंक्शन को काल करनी है जो के वैल्यू यह आपजेक्ट यह कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहा तो पर हमने वो पी थरी को साइन की है और दन पी थरी का एक्स चो किया और पी थरी का वाइशो किया है उमीदा आपको समझ आई होगी अगर समझ नहीं आई अगर स्टेल इसमें क्वेस्टन है तो यू कैना आस ठीक है जी इसको आप पूछें इन्शाला ताके बेतर आप लों को समझा सकती है